अलिगड की कोटवाली उत्रोले इलाके में एक संसनी खेज मामला सामने आया है जहां उत्रोली कस्वे के शिवजी नगर में देर रात रिष्टों का कतल हो गया जान दो भाईों ने देर रात पहले तो बैट कर एक सा शराब पी शराब पीने के बाद शराब के नशे में दोनों में कहा सुनी होने के बाद जगड़ा हो गया जिसके बाद शराब के नसे में चूर भाईों ने एक दूसरे के ओपर धारदार चाकू से हमला बोल दिया जिसक वुकार की आवाज सुनकर मौझे पर पहुँचे इस्थान ये लोगों का जमावड़ा लग गया जिसके बाद मौझे पर इक फटा लोगों ने भाई दोरा भाई की हत्या की जान की सूचना इलाके पुलिस को दी भाई दोरा चाको से गोद कर भाई कि हत्या की सूचना मिलते ही भारी पुलिस फोर्स मौके पर पहुँच गई मौके पर पहुँची पुलिस ने मरतक्षव को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया तो वहीं मौके पर मौके पुलिस हत्या करने वाले आरोपी भाई की तलाश कर जाच कर तफशीस में जुटी हुई है घटना की जानकारी देते हुए किरामीन पुलिस अध्यक्ष सुबम पटेल ने बताया कि कोतवाली उत्रोली छेतर पुलिस सूचना मिली थी पुलिस की भाई ने भाई को चाकू से गोद कर हत्या कर दिये जिसके बाद पुलिस ने म्रतक युवक की पत्नी के तहरीर के आधार पर आरोपी भाई के खिलाफ मुकदमा पंजिकरत कर लिया है पुलिस द्वारा हत्या करने वाले आरोपी भाई के तलाश की जा रहा है, शीगरी पुलिस द्वारा ग्रफतारी करते हुए कारेवाई की जाएगी. जाएगा पुलिस द्वारा ग्रफतारी करते हैं शीगरी पुलिस द्वारा ग्रफतारी करते हैं शीगरी जाएगी. पुलिस द्वारा ग्रफतारी करते हैं शीगरी जाएगी. एक भाई ने दूसरे भाई को दालदार चाकू से उसकी फरवार करके उसको घाल कर दिया और फिर अस्कताल में ले जाकर उसकी मृत्ती हो गई. तो इस सम्मन में थाना पुलिस ने जो मृतक है उसकी पत्नी की तरफ से जो तैरीर प्राफत हुई है उसके आदार पर फायार पंजिकरत कर ली गई है. और जो आरोपी है उसकी तलाश जा रही है और शीगरी उसकी गरफतारी करके आगे कारवाई की जाएगी.